हेलो जी नमस्कार आप सबका स्वागत है हमारे इस चैनल हार्मोनिम गुरू में तो आज किस वीडियो में आपको बताऊंगा कि हम बेंजो सारे गामा पादा निसा कैसे बजाएंगे ठीक है तो पीछे वेले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि बेंजो में टोटल कितने तार होते हैं और कौन सी तार से हमें प्ले करना होता है ठीक है तो मैंने आपको कुछ बताया था तो मैंने बताया था कि दो तार होते हैं जो हमारे लिए ज्यादा जरूरी होता है बेस तार एक होता में तार ठीक है बाकि चार जाला होते हैं ठीक है तो मैंने आपको बताया बेंजो में सारे गामा पादनिसा देखे मेरे तो चलो यहां पे कुछ काले रण की बटन है मेरे को तो यहां से असानी से पता चल सकता है कि कौन सा काले से बोलो अगर मैं आपको बोलू कि मेरे बेंजो पे आप तीसरे काले से सारे गामा पादनिसा बनाओ तो बना सकते हो कच बेंजो में सारे के सारे य Olympics सफेद होते हैं तो उसमें हम कैसे पता करेंगे हमें सा कहां से मंखहां बताता हूं कि आपको सारे गामा पदा निसा बेंजो में कहां से बनाना है तो असान सी बात है आप क्या करिए पहले पांच बटन छोड़ दीजिए बेंजो के एक दो तीन चार पांच पहले पांच बटन आप बेंजो के छोड़ दीजिए ठीक है और फिर छटे बटन से उसको एक नमबर मान लीजिए ठीक है पहले पांच बटन छोड़ देने हैं इनको गिनके पांच छोड़ दो एक दो तीन चार पांच पांच छोड़ दिए और जो छटा बटन होगा आपका उसको आपको एक नमबर मान लेना है तो एक नमबर को आप सा मानीए जानि कि जो चटा बटन होगा आपके बेंच जुका उसको अबही छे नमबर नि Спसेज बरने दोन होगे तीन को पकड़ना है एक तीन तीन नमबर पर होगा आपका शुद्धरे देखिए साथ शुद्धरे ठीक है तीन नमबर पर फिर चार नमबर चोड़ना और पांच नमबर को पकड़ना है यह होगा आपका शुद्धरे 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 ठीक है तीन नमबर पर होगा आपका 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 शुद्धरे ठीक है तीन न हट नंबर के बाद 7 नंबर को छोड़ना 8 नंबर को पकड़ना हैं यह होगा अपका password पास्वर पासवर दिखी यह एक नंबर between some फिर धा के बाद आपको 11 चोड़ने जाने कि 10 नमबर पकड़के 11 चोड़ने और फिर 12 नमबर पकड़ने यह होगा आपका शुद्ध नीव फिर ऐसे आपको तेरमा बटन पकड़ने और यह होगा आपका ता सब्तक का सा ठीक है अभी देखते हैं कौन सा कोड हो कौन सा कौन सा नमबर बनेंगे एक नमबर बटन तीन नमबर बटन पांच नमबर बटन छे नमबर बटन आठ नमबर बटन दस नमबर बटन बारा नमबर बटन और तेरा नमबर बटन ठीक है यहां से count करना तो एक, तीन, पांच, छे, आठ, दस, बारा और तेरा तो यह बन जाएगा आपका शुद्ध भिलावल थार्ट में जो सारे स्वर्ज जो शुद्ध लगते हैं वो आपका सारे गामा पादा नीशा बन जाएगा तो देखी सा, रे, गा, मा पा, धा, नी, सा ऐसी वापिस आजाना है सा, नी, धा, पा, मा, गा, रे, सा ठीक है और एक बात ध्यान रखना है कि दोनों हाथों का जो koordination जैसा होना चाहिए जैसे जितना आप जो याँ पे जितनी देज इस हाथ से, राइट हंड से मार रे, इतनी हाथ इतनी देसे आपका ये कहा बजना चाहिए जानी कि प्रोपर एक बैलस में चलना चाहिए है ठीक है जितना स्लों आप यहां पर मारोगे इतनी ही आपको डूसरा की पर है टच करें सा रे दा मा पा धा नी सा ठीक है फिर दुवारा बापीस आजाओ सा नी ना पा मा दा रे सा इस परकार आपका बेंजो पर सारे गामा पाधा नी सा ठीक है तो यह आपका शुद्ध सारे गामा पाधा नी सा एक बार दुवारा बता रहा हूं एक नंबर तीन नंबर पांच नंबर छे नंबर आठ नंबर दस नंबर बारा नंबर और तेरा नंबर फिर तेरा नंबर से तो अभी जो आपका र refund का मैं आपको बताता हूँ जो आपको ऐसे-ईसे करना है मैंxes तार को अपने आपको तरीका बताता हूं आपको क्या करना इस जैनल की मैं अपको जली भी हमनीों कि क्या करना आपको जैसे शुरुवाद में आपको सारे गामा पादा निसा बजाना है तो आपको क्या करना है शुरुवाद में आपको सिर्फ खाली में तार को ही टच करना है इस बेस तार को टच करने की कोई जरूरत नहीं है जब तक आपका यह तार कंफर्म नहीं होता तब तो आपको बेस तार टच करने की कोई जुरूरत नहीं है तो आपको क्या करना भी देखिए इसको उपर की तरफ माना तार को इस परकार आप इसको तार को छेड़ने का प्रैक्टिस करिए इसको कैसे बजाने आपको सा, रे, दा, मा, पा, दा, नी, सा ठीक है, तो ये तो हो गया आपका आरो, सारे गामा, पादा, नी, सा अभी अवरो देखते हैं, अवरो कैसे बज़ेगा, वैसे ही जैसे आपको इसी तरह आवरो बज़ेगा सा, नी, दा, पा, मा, गा, रे, सा ठीक है, बिल्कुल इसी तरह प्रैक्टिस करना है आपको एक दो दिन आप इसी तरह आप जाने कि उपर की उपर की उपर की इस तरह मार मार के उपर की तरह मार मार के सारे गामा पादा नीसा का प्रैक्टिस करिए ठीक है जब आपका यह चीज़ confirm हो जाए, फिर आपको दोनों तरफ से माना, जाने की up, down, up, down, जाने की उपर, नीचे, पहले एक बार उपर, फिर एक बार नीचे, एक बार उपर, एक बार नीचे, तो उसमें सारे गामा पादानी से कैसे बज़ेगा, देखे, सा, रे, गा, मा, पा, धा, नी, सा, फिर इसी तरह आपरो, सा, नी, धा, पा, मा, गा, रे, सा, ठीक है, जब इस तरह आपका हाथ बैट जाए, फिर इसको तेज कर देना है, आरे, गा, जाने की पैटर रहेंगा, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, जाने की उपर, नीचे, उपर, नीचे, ठीक है, इसका पैटर ये याद रख लीजे, आप दिमाग में, एक, डो, एक, डो, एक, डो, एक, डो, एक, डो, एक, डो, ठीक है, इस पे आप अपना हाथ बिठाईए, ठीक है, तो अभी मैं आपको दोनों तरीकों से, जाने की, अप डाउन के तरीके से, मैं आपको सारे कामा पादनिशा बजा के दिखाता हूँ, दीखें, उपर की तरफ एक बार नीचे की तरफ मारू एक बार, ऊपर की तरफ एक बार नीचे तरफ, फिर इसमने आपको uzzlow सो जब आप डेली प्रेuß करोगे और इस इसको ऊपर नीचे मालिक तो अपका हाथ फ्री हो जाएगा ठीक है और एक बात और ध्यान रखिए कि जब आपको इस तार को छेड़ने जब आपके दिमाग में कि है कि मैंने सिर्फ इसी तार को टच करना है जानिकि आपको इसी तार से सारे गवापादानीसा बजाना हैं जाए कि में तार से तो आपका जो ये पिकर और किसी तार से टच्ठ नी होने चाहिए प्रफिक है ज़रूर नहीं जैसे मैं बोल रहा हुआ हो कि आप बजा रहे हो सारे करहा अब पाता नहीं सा है तिस तरह नहीं बजिए जाने कि खाली आप अब का इतना ध्यान से बजाना है और आपको इतना स्लोगा जाना तर ही टच रही οिदा अजुआ के नरी होड़ो एगा ऐगे और हुर है इनका की आपको बताहुगा बाद में जुन भर घंने लожд ? इनका भी मैं आपको Use बदाओँगा धीरी-धीरी फीलिए आप इसी'd कश blij करें, इनका भी एक अलग मज़ा है कहके तो मैं आपको धीरी-धीरी च्खाओँगा आफ JO D गामा पादा निशा बजाना है ठीक है तो मैं आपको फिर बार एक बार बजा के दिखा देता हूं सारे गामा पादा निशा लास बर ठीक है इस परकार आपको सारे गामा पादा निशा बजाना है और ध्यान रहे कि एक रेुम में बजाना है, जयने कि एक, दो, टें, चाट, एक varianic speed में बजाना है, जयने कि जिरूरनी जल्दबाजी नी करनी, देखे, सा आप और तरीके से बजाने, डे पर और तरीके से, जयने कि एक प्रूरा slow में, देखे, सा, ने, अ, मा, पा, इसी तरह बापशान में सा मी धा पा मा ले सा ठीक है अपको यह वीडियो अच्छा लगेगा इस परकार आप इसको प्रेक्टिस करिए और फिर मैं आपके लिए आगे वाला इसको लिए आपको आगे वाला जो नया एड्वांस लेसन है जा फिर एड्वांस टेकनीक है मैं अगर वीडियो अच्छा लागे तो प्लीज लाइक जुरूर करिए वीडियो को हो सके तो शेर भी करिएगा और जो भाई पहली बार देख रहे हैं बेंजो का जो डूसर लेसन तो प्लीज चैनल को जुरू सब्सक्राइब करिए और कोमेंट भी करते रहा करिए ताकि जो भी आपको दिक्कत है फिर मेरे को बता चलते हैं मैं उसकी रिगार्डिंग आपका जो दिक्कत है वह मैं बता कि क्लियर कर सकूँ हर एक वीडियो में तो धन्यवाद शुक्रिया